हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि आप अपने YouTube channel को सर्च में कैसे ला सकते हो। तो दोस्तों, जब आप अपने YouTube channel का नाम चूज़ करोगे तो आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि आप जिस नाम से YouTube channel क्रिएट कर रहे हो उस नाम से दूसरा कोई चैनल YouTube पर नहीं होना चाहिए। मतलब आपका YouTube channel का नाम एकदम यूनिक होना चाहिए। और अगर आपके नाम से कोई मिलता जुलता चैनल है तो भी आपको आपका चैनल का नाम चेंज कर देना चाहिए। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिसे आपको ध्यान में रखना ही चाहिए कि कस्टम यूआरएल, अगर आप किसी नाम से YouTube channel क्रिएट कर रहे हो तो आपको YouTube पर जाकर देख लेना होगा कि उस नाम से कस्टम यूआरएल किसी ने ले लिया है या फिर नहीं लिया है। चेक करने के लिए आपको सिंपली क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना होगा और ओपन करने के बाद आपको लिखना होगा youtube dot com slash आप जिस नाम से अपने यूट्यूब अकाउंट क्रिएट करना चाहते हो उस नाम को आपको देना होगा। उसके बाद आपको इंटर कर देना होगा और इंटर करने के बाद कोई YouTube channel अगर ओपन हो जाता है तो वो कस्टम यूआरएल YouTube पे अवेलेबल नहीं है, किसी ने ले लिया है। और अगर अवेलेबल नहीं है तो वो कस्टम यूआरएल आपको मिल जाएगा जब आपका YouTube पे 100 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको सिखा देता हूँ कि YouTube channel को सर्च में कैसे लाते हैं। इसके लिए आपको क्रोम ब्राउजर पे जाना होगा और क्रोम ब्राउजर पे आपका YouTube channel लॉगिन कर लेना होगा। उसके बाद आपको क्रोम ब्राउजर को डेस्कटॉप मोड में कर लेना होगा और बाकी का प्रोसेस मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देता हूँ।
क्रोम ब्राउज़र पर आपका YouTube channel लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और आपको इस वाले लोगो ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको योर चैनल पे जाना होगा और योर चैनल पे जाने के बाद आपको कस्टमर चैनल पर क्लिक करना होगा। मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे लोडिंग हो रहा है और उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर आ जाना है, लेफ्ट साइड कॉर्नर में नीचे आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा। इस सेटिंग वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको इस चैनल वाला ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने कीवर्ड्स का एक ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। तो आपका जो भी चैनल है उस चैनल का नाम आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि मेरा इस चैनल का नाम है फैक्स टू एबी, तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने फैक्स टू एबी फैक्स टू एबी लिख के रखा है। दोस्तों आपको भी आपका चैनल का नाम यहाँ पे डालना होगा तो आपका चैनल सर्च में डेफिनेटली आ जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ कि फैक्स टू एबी channel search में आता है कि नहीं। मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ फैक्स टू एबी और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा चैनल सर्च में आ गया है। दोस्तों आपको इस ट्रिक को फॉलो करना है तो आपका चैनल डेफिनेटली सर्च में आ जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you so much for watching.